हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे iv fluid के बारे में, जानेंगे अलग अलग iv fluid के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे इन चार iv fluid के बारे में, इन सभी का प्रयोग क्या होता है, किन किन कंडीशन में कौन सा iv fluid दिया जाता है, इन सभी के बारे में जानेंगे इस वीडियो में। iv fluid जिसे कि ग्लूकोज की बोतल भी कहा जाता है, आईवी इन्फ्यूजन भी कहा जाता है, ठीक है। चलिए अभी हम शुरू करते हैं। यह जो NS होता है, इसका NS को बोला जाता है सोडियम क्लोराइड, ठीक है। RL का मतलब होता है कंपाउंड सोडियम लैक्टेट और DNS का मतलब होता है सोडियम क्लोराइड एंड डेक्सट्रोज और D5 का मतलब होता है डेक्सट्रोज। इसे D5 भी कहा जाता है और 5D भी कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को इन सभी के बारे में पता ही होगा, लेकिन आप कंफ्यूजन होते होंगे कि कौन सी कंडीशन में कौन सा वाला iv fluid दिया जाता है, उसके बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के मेडिसिन और मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। तो फ्रेंड्स, अभी हम जानेंगे इन चारों iv fluid का यूज क्या होता है। पहले हम जान लेते हैं इन सभी iv fluid का कॉमन यूज क्या होता है, उसके बाद जानेंगे एक के बाद एक क्या उसका यूज होता है। इसका कॉमन यूज होता है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन होने से यह फ्लूइड सबको लगाया जाता है। डिहाइड्रेशन का मतलब होता है शरीर में पानी की कमी होना, उसको डिहाइड्रेशन कहा जाता है। पानी की कमी को दूर करने के लिए यह सलाइन लगाया जाता है। अभी हम जान लेते हैं डिहाइड्रेशन क्यों होता है। किसी व्यक्ति को लूज मोशन हो गया या किसी व्यक्ति को गर्मी के वजह से डिहाइड्रेशन हो गया, किसी भी कारण से डिहाइड्रेशन होने से आप इन सभी में से इन सभी फ्लूइड को लगा सकते हैं। लेकिन डिहाइड्रेशन में ज़्यादातर लगाया जाता है RL को और DNS को। तो फ्रेंड्स, अभी हम जान लेते हैं इसका एक, उसके बाद जान लेते हैं वन बाय वन इन सभी का यूज के बारे में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जान लेते हैं NS के बारे में। इसका कंपोजिशन है सोडियम क्लोराइड 0.9%, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यह बहुत ही कम रेट में मिल जाता है, यह 34 रुपया पड़ता है, 34 रुपीज़। यह 500 ml का होता है और 100 ml का भी रहता है और 1000 ml का भी रहता है। मैं आपको 100 ml का दिखाता हूँ। यह होता है 100 ml का, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
उसके बाद हम जान लेते हैं इसका कौन कौन सी कंडीशन में इसको यूज किया जाता है उसके बारे में। सबसे पहला दिया जाता है डिहाइड्रेशन में दिया जाता है NS को। वो किसी भी वजह से डिहाइड्रेशन होने से NS को लगाया जा सकता है। जैसे कि किसी व्यक्ति को लूज मोशन हो गया, डायरिया हो गया, उसके वजह से डिहाइड्रेशन हो गया है, या धूप के वजह से डिहाइड्रेशन हो गया है, किसी भी तरह का डिहाइड्रेशन होने से NS को लगाया जा सकता है। और लगाया जाता है सर्जरी के पहले लगाया जाता है। सर्जरी के पहले व्यक्ति को NPO रखना होता है, मतलब कि सर्जरी के 3 से 4 घंटे पहले पेशेंट को खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं दिया जाता है, क्योंकि सर्जरी के टाइम पेशेंट को नोजिया वोमिटिंग नहीं होने के लिए सर्जरी के पहले से एम्प्टी स्टोमक रखा जाता है। उसके लिए पहले से सर्जरी के पहले से सालाइन लगाया जाता है और सर्जरी के टाइम भी NS को लगाया जाता है और सर्जरी के बाद भी लगाया जा सकता है, ठीक है। और NS को प्रयोग किया जाता है कोई व्यक्ति है कि उसका ब्लड प्रेशर बहुत ही ज़्यादा लो हो गया हो, उसको ठीक करने के लिए NS बहुत ही अच्छा काम करता है, आप सोच भी नहीं सकते हैं। उस टाइम NS देने से व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर लो हो गया होता है उसको ठीक कर देता है, लेकिन रैपिड देना होता है। 2 से 3 NS लगाने से व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर होता है उसको नॉर्मल कर देता है NS। इसके अलावा एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड रिटेंशन में भी दिया जाता है, मतलब कि किसी व्यक्ति के शरीर में हाइपोग्लाइसीमिया हो गया हो, मतलब कि किसी व्यक्ति को ब्लड की कमी हो गया हो, वह किसी वजह से भी होने से किसी व्यक्ति को इंजरी हो गया हो, उसके कारण से ब्लड लॉस हुआ है बहुत ज़्यादा, और बर्न हो गया हो, जल गया हो व्यक्ति, और इलेक्ट्रिक शॉर्ट हो गया हो, इलेक्ट्रिक शॉक के वजह से खून की कमी हो गया हो, इन सभी किसी भी तरह के खून की कमी के होने से NS को लगाया जाता है, वो उसको हेल्प करता है ठीक रखने के लिए ब्लड को। और जो फ्रेंड्स यह जो 100 ml का होता है उसको यूज किया जाता है किसी इंजेक्शन को जिसको कि डायरेक्ट नहीं दिया जा सकता है, उसको डाइल्यूट करके देना होता है। जैसे कि हमारा जो होता है रिबोटाच, पिपटाच, इस तरह का इंजेक्शन जो होता है उसको 100 ml NS में डाइल्यूट करके दिया जाता है, लगाया जाता है पेशेंट को, उसके लिए यह 100 ml दिया जाता है। एक एक ऐसा वैसा इंजेक्शन रहता है, आपको भी पता होगा, जिसको कि डायरेक्ट नहीं लगाया जाता है, डाइल्यूट करके लगाया जाता है 100 ml से, तब इस 100 ml saline को दिया जाता है।
और एक इसका इम्पोर्टेंट यूज है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इसको किसी व्यक्ति का चोट लग गया हो, घाव हो गया हो, एक्सीडेंट होने के कारण से चोट लगा हो, उस जगह पे मिट्टी लग गया हो, धूल लग गया हो, जिस टाइम उसको ड्रेसिंग किया जाता है उस टाइम NS से उस जगह को धोया जाता है, वॉश किया जाता है, ठीक है। उस टाइम भी NS को वहाँ पे पकाया जाता है, NS से वॉश किया जाता है उस जगह को। और किसी व्यक्ति को ऊँट हुआ है उसको भी क्लीन करने के लिए NS का यूज किया जाता है। यह सब NS का यूज होता है। इसका जो सीधा मतलब होता है, मतलब कि किसी भी तरह के पेशेंट को आप NS को लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद हम जानेंगे RL के बारे में। इसका कंपोजिशन है कंपाउंड सोडियम लैक्टेट, ठीक है, RL का कंपोजिशन होता है। और इसका MRP है 56 रुपीज। यह भी आपको 500 ml और 1000 ml में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको जैसे फास्ट वीडियो के फास्ट पहले बताया था, इसको डिहाइड्रेशन में दिया जाता है। डिहाइड्रेशन में बहुत ही अच्छा काम करता है RL। और इसके अलावा किसी व्यक्ति को इंजुरी हो गया हो, ब्लड लॉस हुआ हो, जैसे कि NS का इंजुरी के टाइम में यूज किया जाता है वैसे ही RL को भी यूज किया जाता है। इंजुरी हुआ हो, बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हुआ हो और बर्न पेशेंट हो, तब भी यह RL को यूज किया जाता है। और फ्रेंड्स, बर्न पेशेंट में ज़्यादातर RL ही दिया जाता है, NS DNS को कम लगाया जाता है, RL को ज़्यादातर दिया जाता है। किसी व्यक्ति जल गया हो तो RL को ही इसमें ज़्यादातर लगाया जाता है। साथ ही RL को यूज करने से व्यक्ति को थोड़ा एनर्जी फील होता है। और किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर कम हो गया हो, लो हो गया हो, उसका ब्लड प्रेशर को ठीक करने के लिए भी RL को लगाया जाता है, नॉर्मल तक लाने के लिए। और जैसे कि मैंने NS का बताया था, सर्जरी के पहले दिया जाता है, सर्जरी के टाइम दिया जाता है और सर्जरी के बाद दिया जाता है। RL को भी वैसे ही दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, RL को भी किसी भी तरह का पेशेंट होने से आप लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सभी पेशेंट को आप लगा सकते हैं। उसके बाद जानेंगे DNS के बारे में। इसका कंपोजिशन होता है सोडियम क्लोराइड 0.9% एंड डेक्सट्रोज 5%, ठीक है। यह D5 भी NS के साथ इसमें D5 मिला होता है, ठीक है, इसको कहा जाता है DNS। इसका MRP है 38 रुपीज़। यह भी 500 ml और 1000 ml में रहता है।
इसका जो मुख्य प्रयोग होता है डिहाइड्रेशन में, इसको फास्ट लगाया जाता है। डिहाइड्रेशन में बहुत ही अच्छा काम करता है। किसी व्यक्ति को डिहाइड्रेशन हो गया तो सोडियम DNS को लगाया जाता है। और किसी व्यक्ति को कैलोरीज की कमी हो गया हो, मतलब कि किसी व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा वीकनेस लग रहा हो, थकावट महसूस हो रहा हो, चल फिर नहीं पा रहा है, तो आप DNS को लगाने से व्यक्ति को थोड़ा एनर्जेटिक फील होता है। और किसी व्यक्ति को ब्लड शुगर की कमी हो गया हो, मतलब कि हमारा जो ब्लड शुगर 70 से ज़्यादा रहना चाहिए, वो 70 से कम हो गया हो, तब उसको ठीक नॉर्मल में लाने के लिए DNS का लगाया जाता है। और कोई व्यक्ति है कमजोरी की वजह से बेहोश हो गया है या बेहोशी बार बार होता रहता है, उसको भी DNS चढ़ाया जाता है। उसको भी बहुत ही अच्छा काम करता है उस कंडीशन में भी DNS। और जैसे कि NS DN RL को जैसे ऑपरेशन के टाइम लगाया जाता है, इसको भी लगाया जाता है। लेकिन कोई डायबिटीज़ पेशेंट है, उसका ऑपरेशन हो रहा है, उसको नहीं लगाया जाता है। DNS को डायबिटीज़ पेशेंट में नहीं लगाया जाता है। यह इम्पोर्टेंट बात है। यह इसका कॉन्ट्रा इंडिकेशन है। किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है तो उस पेशेंट को DNS नहीं लगाया जाता है, ये बात आप याद रखें। उसके बाद हम जान लेते हैं D5 के बारे में, 5D के बारे में। इसको 5D भी कहा जाता है, D5 भी कहा जाता है। डेक्सट्रोज इंजेक्शन IP 5%, ठीक है। यह 5% भी रहता है और 10% भी रहता है। यह जैसे 5D लिखा हुआ होता है, 10D भी रहता है, मतलब उसमें 10% रहता है, इसमें 5% रहता है। इसका दो फॉर्म रहता है। इसका MRP है 37 रुपीज़। यह भी आपको 500 ml और 1000 ml में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स D5 को भी डिहाइड्रेशन में दिया जाता है। इसके अलावा किसी व्यक्ति को इंस्टेंट किसी व्यक्ति को ग्लूकोज ब्लड शुगर की कमी हो गया हो तब भी चढ़ाया जाता है। मतलब कि फ्रेंड्स किसी व्यक्ति का डायबिटीज़ बहुत ही ज़्यादा कम हो गया हो, जैसे कि 70 रहना चाहिए, 70 से कम हो गया हो तो पेशेंट इस कंडीशन में पेशेंट सीरियस हो जाता है। उसको भी नॉर्मल तक लाने के लिए D5 या D10 का यूज किया जाता है। और इसमें फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा ब्लड शुगर कम हो जाने से पेशेंट का जान भी जा सकता है। उसके लिए आप ठीक से पेशेंट का ख्याल रखें। अगर कोई व्यक्ति है खाना नहीं खा रहा है या क्या प्रॉब्लम है उसको खाना नहीं खा पा रहा है, तब भी उस व्यक्ति को DNS लगाने से उसको थोड़ा एनर्जेटिक फील होता है। तो फ्रेंड्स इन सभी कंडीशन में D5 या D10 को दिया जाता है। और एक बात फ्रेंड्स, डायबिटीज़ के पेशेंट में D5 और D10 को नहीं दिया जाता है। जैसे कि DNS को नहीं दिया जाता है, वैसे ही इसको भी नहीं दिया जाता है। इसको भी ऑपरेशन के टाइम यूज किया जाता है, ऑपरेशन के बाद भी यूज किया जाता है।
तो फ्रेंड्स, मैं आपको चारों सालाइन के बारे में डिटेल से बता दिया हूँ। अभी मैं आपको बता देता हूँ इसको कैसे लगाया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कैप लगा है, वहाँ पे इसको खोलना होता है। यहाँ पे होल टाइप का दिया हुआ है, इस जगह पे जो आईवी सेट होता है उसको लगाना होता है। और यह एक दूसरा टाइप का है, इसका भी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। इस कैप को खोल लेना है, उसके बाद यहाँ पे आप किसी भी जगह पे आईवी सेट को लगा सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यह था आज का वीडियो। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से वीडियो को लाइक करना और चैनल पे सब्सक्राइब कर देना आपको अच्छा लगा हो तो। Thank you for watching.